ओम श्री परमात्मे नमः। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। आज मैं आपको एक अलौकिक घटना बताने जा रहा हूँ और मैं उन महादेव, उन महाकाल, उनकी कृपा को मैं भी अनुभूत कर चुका हूँ। वही जो है मृत्यु के देवता हैं, महाकाल हैं। अगर किसी को भी अकाल मृत्यु से बचा सकते हैं तो केवल केवल और केवल वही हैं। ये मेरा स्वयं का अनुभव है। और ये अलौकिक घटना इस प्रकार है कि सन 1879 में महादेव ने एक अंग्रेज़ की जान बचाई थी। तो शुरू करते हैं। घटना इस प्रकार है। आ, सन 1879 में कर्नल मार्टिन, जो कि मतलब अंग्रेज़ सैनिक थे, अंग्रेज़ कर्नल कर्नल थे, कर्नल कर्नल मार्टिन जो है वो उनको युद्ध करने के लिए अफ़गानिस्तान जाना पड़ा। और अफ़गानिस्तान में वो अपनी पत्नी को लगातार वहाँ से आ, पत्र लिखते थे। अब सोच लीजिए, जब 1879 की घटना है तो कितनी पुरानी घटना है। उस समय वो पत्र लगातार उनको पत्र लिखते थे, लेकिन एक समय ऐसा आया कि वो पत्र आने बंद हो गए। तो यहाँ कर्नल मार्टिन की जो पत्नी है वो बहुत चिंतित हुई अपने पति को लेकर के, क्योंकि युद्ध में गए हैं तो युद्ध में तो कुछ भी हो सकता है। वो किसी अनहोनी को लेकर के बहुत ही चिंतित रहने लगी। तो वो जहाँ रहती थी, मतलब वो जगह है मध्य प्रदेश में है आगर, वैद्यनाथ मंदिर है, भगवान शिव का, महाकाल का वो मंदिर है। उस मंदिर में उनके मतलब उनको जो मंत्रोच्चार होते थे, वहाँ जो पूजा पाठ चलता था, उस उनके कानों को वो बहुत मतलब वो ध्वनि बहुत अच्छी लगती थी। तो कर्नल मार्टिन की जो पत्नी है वो उसी रास्ते से होकर गुजरती थी, तो उनकी इच्छा हुई कि वो मंदिर में जाएं। तो मंदिर में गईं और वहाँ पर उन्होंने अपने पति को लेकर के वो किया। तो वहाँ के जो पंडित जी थे उन्होंने कहा कि अगर आपके पति को कोई इस संसार में बचा सकता है तो वो कहें केवल केवल और केवल महादेव, वही बचा सकते हैं, वही महाकाल हैं, क्योंकि जीवन मृत्यु उन्हीं के अधीन है। तो उन्होंने उनको लघु अनुष्ठान दिया। लघु अनुष्ठान मतलब 11 दिन का रुद्र अनुष्ठान, ओम नमः शिवाय का जप बताया। ओम नमः शिवाय का जप। कर्नल मार्टिन की पत्नी रोज जो है मंदिर जाने लगी और अपने लगातार शिव आराधना में लीन हो गईं। और उन्होंने जैसा बताया पंडित जी ने, उसी उसी प्रकार उन्होंने किया। फिर उसके बाद कर्नल जो कि युद्ध में गए थे, वहाँ पर वो अफ़गानिस्तान की सेनाओं में, अफ़गानिस्तान की जो सेना थी युद्ध क्षेत्र में, उनको सब ओर से उनकी सेना इनको कर्नल मार्टिन को सब तरफ से घेर लिया गया और ऐसा लगा कि अब इनकी जान नहीं बचेगी और चंद मिनटों के ही समझिए मेहमान हैं। तो और कहीं तरफ से किसी तरफ से कोई रास्ता नहीं दिख रहा था। ये कर्नल मार्टिन के व्यक्तिगत समझिए शब्द हैं। उन्होंने कहा उसी समय उन्होंने देखा कि एक विशाल का योगी जो बाघ की खाल लपेटे हुए है और हाथ में त्रिशूल लिए हुए है, वो आया और उसने कर्नल मार्टिन से कहा कि तुम्हें डरने की आवश्यकता नहीं है, तुम्हें डरने की आवश्यकता नहीं है, मैं तुम्हारी मैं तुम्हारे पत्नी के आ, मैं तुम्हारे पत्नी के पूजा पाठ से, आराधना से और उनके मतलब से मैं प्रसन्न हूँ, उनके ऊपर मैं प्रसन्न हूँ, उनकी भक्ति देख करके, और मैं तुम्हें यहाँ बचाने आया हूँ, तुम निर्भय हो जाओ। तो फिर जो है उन्होंने अकेले मतलब महाकाल ने, शिव ने पूरी सेना का मतलब अफगानियों का संहार किया और कर्नल मार्टिन को सुरक्षित किया। और कर्नल मार्टिन ने इसका सबका जिक्र किया हुआ है, ये सब बाकायदा नोट की हुई चीज़ें हैं और इनको हम सर्च कर सकते हैं सारी की सारी चीज़ें, बल्कि हाँ अब भी बात बताते हैं उसके बारे में। तो ये कर्नल मार्टिन वहाँ से सुरक्षित एकदम वापस आए यहाँ पर, जब भारत लौटे तो यहाँ पर उनकी पत्नी ने जब और पत्नी उनको उनकी भी जब दस इनका ग्यारह दिन इनके पूरे हुए, वो अनुष्ठान पूरा हुआ तो वो लौटे और यहाँ पर आकर के उन्होंने देखा कि जैसा मन, फिर दोनों लोग मंदिर में गए और वहाँ पर उन्होंने भगवान शिव की, महाकाल की पूजा आराधना की। और जब कर्नल मार्टिन ने देखा कि ये जो फोटो टंगी हुई थी वो हूबहू एकदम उसी तरह सी थी जैसे भगवान जो उन्होंने जो योगी उनको बचाने के लिए आया था, और उनके आश्चर्य का ठिकाना ना रहा। तो और ये एक अंग्रेज के शब्द हैं, उनके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा कि भगवान शिव उनको बचाने के लिए आए थे। ये बाकायदा उन्होंने अपने आ, मतलब जो भी उन्होंने किताब वगैरह जो कुछ लिखा है उसमें इसका जिक्र कर रखा है। और 1883 में उन्होंने उस मंदिर का जीर्णोद्धार भी कराया और आजीवन वो शिव भक्त हो गए। तो हम देखते हैं, देखने देखें कि कैसे कैसे भगवान शिव जो है अपने भक्तों पर कृपा करते हैं और भगवान शिव के समान कोई नहीं है। वही इस संसार के मतलब इस जो है जो पृथ्वी हमारी है, ये इसमें अगर किसी की भी मतलब जहाँ जन्म मरण का वो है, मृत्यु का वो है, तो उससे केवल केवल भगवान शिव बचा सकते हैं। और उन्होंने इसका जीर्णोद्धार कराया और आजीवन वो भक्त हो गए। ये सारी चीज़ें रिकॉर्डेड हैं। 1883 में उन्होंने उस मंदिर का जीर्णोद्धार कराया। तो अधि हमें ज़्यादा से ज़्यादा उस परम पिता परमात्मा से कनेक्ट रहना चाहिए। और भगवान शिव के, जैसे भगवान शिव हैं, मैं अपने वीडियोस में बता चुका हूं कि कौन परमात्मा है, तो वो यहाँ पर उसके संबंध में कुछ नहीं, आप उसमें जा कर के देख लीजिए, आप प्लेलिस्ट में वो पड़ा हुआ है। और ये इसमें बता चुके हैं कि जैसे ब्रह्मा विष्णु में फिर शिव शक्ति, फिर शिव कहाँ के मालिक हैं, सब चीज़ें हैं मान लीजिए। तो इसी तरह से तो भगवान शिव ने उनको बचाया। तो हमें अधिक से अधिक आप जिसमें भी आपकी आस्था हो, हमारी आस्था हो, वो जप करें। और ओम नमः शिवाय के अंदर विशेष शक्तियां हैं। ब्रह्मांड के मतलब जैसे पांच तत्व हैं, इसके अतिरिक्त भी ये ये मतलब जैसे हमारे ऋषियों मुनियों ने जो मंत्र बनाए हुए हैं उनमें विशेष शक्तियां हैं। ऐसे साधारणतया भी जप सकते हैं, वैसे भी जप सकते हैं। परमात्मा से लगातार कनेक्ट रहें और अधिक से अधिक हम जप करें और भगवान शिव को समर्पित हों। और देखते हैं कि कितनी जल्दी हमारे जो आ, मतलब शिव भगवान है कितनी जल्दी प्रसन्न होते हैं और प्रसन्न होने पर अपना सब कुछ सौंप देते हैं, उस पर कृपा करते हैं। ये हमारे मतलब शिव बहुत भगवान जो शिव हैं बहुत ही दयालु हैं, कृपालु हैं और वही इस जीवन मरण के चक्र से व्यक्ति को निकाल सकते हैं। और तो ज़्यादा से ज़्यादा जब हम ध्यान करेंगे तो चीज़ों को और अच्छे से समझ पाएंगे कि शिव कहाँ पर हैं और कहाँ पर परमात्मा हैं, कहाँ पर हम हैं और इस इसका मतलब अर्थ का, इस मतलब पृथ्वी पर किसका, कौन यहाँ का वो है मालिक है, फिर इसके ऊपर गैलेक्सीज का कौन मालिक है, फिर इसके ऊपर यूनिवर्स है, फिर उसके ऊपर मल्टीवर्स है, उनका कौन मालिक है। और ये ये मुझे घटना बहुत ही अच्छी लगी, मेरे जीवन में भी इसी तरह की वो है, कभी अगर इच्छा हुई तो मैं बताऊंगा। और भगवान शिव की एक अंग्रेज़ के मुंह से इतनी बड़ी घटना सुन करके रोम रोम हमारा पुलकित हो जाता है। परम पिता परमात्मा से बढ़कर इस संसार में कोई नहीं है। और ये बहुत ही अच्छी घटना है, सच्ची घटना है। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान करें, परमात्मा से कनेक्ट रहें और परमात्मा के श्री चरणों में बारंबार प्रणाम है। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। परम पिता के श्री चरणों में बारंबार प्रणाम स्वीकार हो। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।